If CI of a certain sum at the end of two year and three year are two three four and rupees three eighty one respectively, find the rate of interest. यहां भी अगर हम रेशियो की देखो, अगर हम बात करें तो यहां पर देखो फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, तीन साल का दिया गया। अगर मैं मान लेता हूं कि आपका यहां पर जो फर्स्ट और सेकेंड ईयर का जो रेशियो है वो आपका एक्स और वाई होगा, तो यहां पर सेकेंड और थर्ड का भी तो आपका एक्स और वाई ही तो रेशियो होगा। इतनी बात क्लियर है। अब यहां पे बात यह आ जाती है जो आपका फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, सेकेंड ईयर का जो आपका इंटरेस्ट है, ठीक है, वो 234 है, और थर्ड ईयर के एंड में जो टोटल इंटरेस्ट मिला वो 381 है। अब देखो एक चीज यहां पे समझो ध्यान से, क्या है जो 381 है, इस 381 में ये 234 शामिल है। कैसे शामिल है, जो हमने आपको बताया था, मान लेते हैं वही चीज हजार वाला, पहले साल यहां पर क्या मिलेगा 100 रुपए, दूसरे साल यहां पर कितना मिलेगा 100 प्लस 10 रुपए, और तीसरे साल यहां मिलेगा 100 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 1। तो अब देखो यहां पर जो जो क्वेश्चन में ये जो दिया गया वो ये दिया गया कि सेकेंड ईयर का है आपका ये कितना 110 रुपए, और थर्ड ईयर का दिया गया ये आपका टोटल हो जाएगा 121। तो इस 121 में अगर देखें पूरे तीन साल का, ठीक है, पूरे तीन साल का अगर हम देखें, अच्छा सॉरी यहाँ पे मैंने ये गलत करा, दो साल का टोटल ये कितना बनेगा 100 100 200 यानी 210 बन रहा है, और तीन साल में टोटल ये कितना बन जाएगा, ये आपका 331 रुपए बनेगा। तो इस 331 में देखा जाए क्या ये दो साल का ऐड नहीं है भाई, ये तो आपका वन ट्वेंटी वन है प्लस टू वन जीरो ये भी है, तो ये मिला के 330 है। तो इस 381 में 234 शामिल है, इतनी बात आपको यहां पर समझ आना चाहिए। तो यानी कि दो साल का जो रहा होगा वो आपका यहां पर है कितना 234 प्लस थर्ड ईयर में कितना इंटरेस्ट मिला वो यहां पर डिफरेंस हम निकाल देंगे। इतनी बात यहां पे क्लियर है। अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहां पे बात इतनी क्लियर हो गई होगी। इसका शॉर्टकट भी बताएंगे एग्जाम के लिए, ठीक है, बट अभी यहां पर बेसिक बहुत अच्छे से समझो। तो यहां पर हम क्या करेंगे, इनका डिफरेंस निकालेंगे। <clears throat> डिफरेंस हम क्या करेंगे, 381 से माइनस कर देंगे 234, तो यहाँ पर ये 7 आ जाएगा, 4 आ जाएगा और यहाँ से 1 आ जाएगा। तो ये डिफरेंस कितना 147 आया। अब देखो 147 जो इंटरेस्ट मिला वो है हमारा कब, थर्ड ईयर का, ध्यान से समझना। और यहां पे इंटरेस्ट जो ये 234 है ये दोनों साल का है, पहले साल का भी दूसरे साल का भी है, ठीक है। तो इससे अगर हम रेशियो यहां पर बनाएंगे 234, तो अब देखो यहां पर हम रेशियो अगर बनाएं तो एक्चुअली ये हमारा रेशियो दोनों साल का है, यहां पर भी रहा होगा यहां पर भी रहा होगा।
क्लियर बात? तो यहाँ से रेशियो अगर आप बनाने की कोशिश करोगे तो यहाँ से रेशियो आपको क्या मिलेगा? अगर हम इसको डिवाइड करें, किससे हम डिवाइड कर सकते हैं? थ्री से हम डिवाइड कर सकते हैं, थ्री सेवन जा और थ्री एट जा, थ्री टू जा और यहाँ पे सॉरी थ्री फोर जा और थ्री नाइन जा, ठीक है। तो 78 और 49 आएगा। एक चीज यहाँ पे क्लियर ध्यान से समझना, बहुत गौर से समझना। यहाँ पे 79 अगर है तो यहाँ पर रेशियो के लिए इसके फैक्टराइज अगर करें तो फैक्टर सिर्फ और सिर्फ सेवन इंटू सेवन हो सकते हैं, इसके अलावा 49 के और कोई फैक्टर हो ही नहीं सकते। दैट मीन्स इसमें सेवन तो रेशियो जरूर होगा। उसी तरीके से जो 78 है, यहाँ पर जो एक्स और वाई का रेशियो रहा होगा, ठीक है, तो यहाँ पर भी आपका कुछ ना कुछ रेशियो रहा होगा और यहाँ पर इंटरेस्ट कहीं ना कहीं कम मिला होगा, तो सेवन से ही यहाँ पर कम होगा। तो सेवन से कम होने का मतलब यानी कि हम यहाँ पर अगर सिक्स इंटू सेवन करें, ठीक है, फोर्टी टू, और उसके पहले सिक्स इंटू सिक्स अगर हम कर जाएं तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और यहाँ पर हो जाएगा सिक्स सेवन सेवन जा। तो देखो ये आपका थर्टी सिक्स हुआ, ये आपका फोर्टी टू हुआ, इन दोनों को ऐड करोगे तो आपको सेवेंटी एट मिल रहा है, जो कि सेवेंटी एट दोनों का है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है, थोड़ा सा डीप में है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से हम अगर हम यहाँ पे देखो आपका ये सेवन और ये सेवन कैंसिल कर दें तो यहाँ पर रेशियो सिक्स इस टू सेवन का आ गया, ठीक है। और जब यहाँ पर सिक्स इस टू सिक्स है और यहाँ पर सिक्स इस टू सेवन है तो हम इस सिक्स से इस सिक्स को कैंसिल करेंगे तो यहाँ सिक्स बचेगा और यहाँ वाला सेवन बचेगा, अगेन आपका six is to seven ratio हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ भी आपका six is to seven ratio रहेगा, यहाँ भी आपका सिक्स इस टू सेवन का रेशियो रहेगा। आई होप इतनी बात यहाँ पर ये क्लियर हो गई होगी अच्छे से, इतनी बात क्लियर है। अब सिक्स इस टू सेवन का रेशियो हमको मिला, रेशियो क्या मिला, सिक्स इस टू सेवन, यानी कि पैसा वहां पर रेशियो हमारा कितना आ रहा था, स्टार्टिंग में एग्जांपल लिया टेन इस टू इलेवन आ रहा था, मतलब एक रुपये यहाँ पर बढ़ा तो वन किस पे बढ़ा, दस पे, वन बाई टेन मतलब टेन परसेंट की रेट यहाँ पर आ जाती है। उसी तरीके से यहाँ पर रेशियो जैसे ही आपको यहाँ पर पता चल जाएगा, जो आपको ये रेशियो मिला तो यहाँ पर आपका कितना रुपए बढ़ रहा है, एक रुपए बढ़ रहा है, किस पे बढ़ रहा है, सिक्स पे बढ़ रहा है, तो one by six is equal to किसके होता है, sixteen right two by three percent के होता है। इसको हम sixteen point six seven percent भी लिखते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पर दिख जाएगा। क्लियर है बात यहाँ पे अच्छे से? एक बार में नहीं समझ आया, दो बार यहाँ पे समझो, फिर से एक बार मैं इसको रिपीट कर देता हूँ पूरा, इसको यहाँ पर मैं हटा देता हूँ। यहाँ पर आपका क्या था, टू ईयर का था, थ्री ईयर के लिए था। टू ईयर का आपका यहाँ पर कितना था, टू इयर्स के लिए आपका था टू थर्टी फोर और यहाँ पर था थ्री एट्टी वन। यहाँ पर जो डिफरेंस आया था वो डिफरेंस आया था वन फोर्टी सेवन। अब ये जो वन फोर्टी सेवन है ये थर्ड ईयर का इंटरेस्ट है, तो यहाँ पर हम सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का रेशियो यहाँ पर हम बनाने जाएंगे। तो देखो यहाँ पर जो आएगा ये आएगा वन फोर्टी सेवन और सेकेंड ईयर में टोटल आपको जो दिया गया वो आपको दिया गया टू थर्टी फोर, ये फर्स्ट और सेकेंड दोनों का है। अब देखो यहाँ पर हम इसको डिवाइड थ्री से करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है सेवेंटी एट और यहाँ पर हो जाएगा कितना फोर्टी नाइन। अब फोर्टी नाइन है ये सिर्फ और सिर्फ डिवाइड हो सकता किससे, सेवन से। तो यहाँ पर जो रेशियो बनेगा वो सेवन के मल्टीपल में ही आएगा, इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो आपका बन रहा है तो एक चीज समझो कि किसी भी ईयर से आगे जाएंगे तो कहीं ना कहीं प्लस हो रहा होगा, ठीक है। प्लस होने पे यहाँ पे आएंगे तो यहाँ भी आपका रेशियो, जब सेकेंड ईयर की बात करेंगे तो सेकेंड ईयर का जो रेशियो होगा, जैसे यहाँ पर अगर ये y है, अगर यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर y की वैल्यू फिर सेवन हो जाएगी और उसके लिए यहाँ पर कुछ और रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो आपका यहाँ पर जो सेवन इंटू सेवन है तो यहाँ पर होगा सिक्स इंटू सेवन, सेवन से ही सेवन कैंसिल हो जाएगा, सिक्स इस टू सेवन बचेगा। तो ओवरऑल आपका जो रेशियो आ जाएगा वो आ जाएगा सिक्स इस टू सेवन और सिक्स से वैल्यू वन बढ़ रही है तो one by six into hundred आप कर लीजिए परसेंटेज निकालने के लिए, तो आंसर यही आएगा sixteen point six seven percent, ठीक है। ये अब यहाँ पर आपको एक और दूसरा यहाँ पर तरीका बता देते हैं, एक और शॉर्टकट, उसको भी ज़्यादातर आप जो सेकंड वाला बता रहे हैं ना वो ज़्यादातर यूज कीजिएगा, ये बहुत जल्दी आपका काम करेगा। बट डिफरेंस एक चीज़ हमेशा देखना, एक साल का ही बीच में हो कि मतलब दो या तीन साल का, तीन चार का हो, तभी आपका काम करेगा, ठीक है। क्या करेंगे, टू ईयर सीधे यहाँ पर वैल्यू लिखते हैं टू थर्टी फोर और आपका थ्री एट्टी वन, इनके बीच में डिफरेंस यहाँ पर निकालो। तो डिफरेंस जब हम निकालेंगे तो डिफरेंस आएगा कितना, वन फोर्टी सेवन। अब ये देखना होगा जो डिफरेंस है क्या ये इसका स्क्वायर रूट निकाला जा सकता है, क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है, नहीं है। जब परफेक्ट स्क्वायर ना मिले तो कंफर्म है फिर ये दोनों नंबर जरूर किसी न किसी से डिवाइड होंगे। डिवाइड इसको कर लो, तो अभी अभी हमने डिवाइड किससे किया था, थ्री से ही किया था, हम इसको यहाँ पर अगेन कर लेते हैं। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और यहाँ पर हो जाएगा थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर हो जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा यहाँ पर ट्वेंटी वन, ठीक है, वन ट्वेंटी सेवन होगा। अब यहाँ पर हम डिफरेंस निकालेंगे तो डिफरेंस निकालिए, सेवनटीन से एट जाएगा तो आएगा नाइन, इलेवन से सेवन जाएगा तो आएगा four. Four is a perfect square. ये परफेक्ट स्क्वायर किसका है, तो अगेन यहाँ पर देखोगे रेशियो कितना आ गया यहाँ पर सेवन। इतनी बात क्लियर हुई कि नहीं हुई।
स्क्वायर रूट जैसे ही निकालना तो यहाँ पर एक माइनस कर देना तो यहाँ पर सिक्स आएगा। दैट मीन्स पहले जो वैल्यू यानी अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, वही सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर, ठीक है ना, जो यहाँ पर कर रहे थे, तो यहाँ पर रेशियो मिल जाएगा सिक्स इस टू सेवन का। तो वैल्यू सिक्स से बढ़कर हो रही कितनी, कितनी प्लस हुई वन, तो यहाँ पर क्या कर देंगे one by six equal to होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट। तो ये बहुत छोटा और आसान मेथड है, बहुत आसानी से इसको कर जाओगे, क्लियर हो रही होगी अच्छे से बात।